Hey everyone, welcome back to Learn Mass Communication. Myself Priyanka. So इसमें जो हम अपनी gk की सीरीज़ चला रखी है उसका सेट टू है आज, और इसमें हम वन लाइनर क्वेश्चंस जो है कर रहे हैं, एमसीक्यू फॉर्म में नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस कवर करना है, इसलिए वन लाइन फॉर्म में कर रहे हैं। और जितने भी क्वेश्चंस मैं इसमें कवर करूँगी वो सारे ही बेसिक फैक्ट्स हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा डीप जाके हमने gk नहीं उठाई है। जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं जो एग्जाम्स के किसी भी एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं वनडे एग्जामिनेशन में आपके मीडिया एंट्रेंस के अकॉर्डिंग या किसी भी कॉलेज एंट्रेंस में जो पूछे जा सकते हैं वही gk हम इसमें कवर करेंगे, बहुत ज़्यादा डीप नहीं जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि who was the first Tirthankara of Jain religion. इसमें पहले मैं हिस्ट्री के क्वेश्चंस कवर कर रही हूँ, मैंने कल भी हिस्ट्री के कराए थे। जब हिस्ट्री के कवर हो जाएंगे तो उसके बाद हम ज्योग्राफी के करेंगे, फिर हम इसी तरीके से आपके पॉलिटिकल के करेंगे, पॉलिटी साइंस पॉलिटिकल के करेंगे, साइंस के करेंगे, इकोनॉमिक्स के करेंगे, हर सब्जेक्ट के क्वेश्चंस हम इसमें कवर करेंगे। साथ ही जो फिर कुछ बच जाएगा मिसलेनियस वो हम उसके बाद कवर करेंगे, लेकिन कंप्लीट gk हम इस सीरीज़ में कवर करने वाले हैं। आप इस सीरीज़ को फॉलो करोगे आपको किसी और कुछ भी gk करने की ज़रूरत नहीं है, आपका सारा gk इसी से कवर हो जाएगा, क्योंकि जितना gk आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है मीडिया एंट्रेंसेस में और जिस तरीके का पूछा जाता है वो इसी से कवर हो जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा gk या general awareness करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा वास्ट सब्जेक्ट है। अगर आप उसे करने बैठोगे तो आप और कुछ तैयारी नहीं कर पाओगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन जो है, who was the first Tirthankara of Jain religion. Options है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऋषभ देव। ऋषभ देव जो है वो पहले तीर्थंकर हैं जैन धर्म के। Who was the twenty fourth and the last Tirthankara of Jain religion? चौबीसवें और आखिरी तीर्थंकर जैन धर्म के कौन है? आंसर है इसका महावीर। महावीर जो है वो आपके चौबीसवें, ट्वेंटी फोर्थ और लास्ट तीर्थंकर हैं जैन रिलीजन के। थर्ड क्वेश्चन है कि what is the name of birth and death place of Mahavir Jain? तो महावीर जैन का जो बर्थ प्लेस है वो है वैशाली। 540 बीसी में इनका बर्थ हुआ था माना जाता है, और डेथ प्लेस है उनकी पावापुरी। 468 बीसी में जो है ये इनकी डेथ हुई थी। और ये तो आपको पता ही होगा कि बीसी में जो होता है वो जब ईयर्स डिक्रीजिंग ऑर्डर में बढ़ते हैं और बीसी के बाद से एडी में इंक्रीजिंग ऑर्डर में बढ़ते हैं, तो इसलिए 540 में उनका जन्म हुआ था, 468 बीसी में इनकी डेथ हुई थी। फोर्थ क्वेश्चन है कि what are the two communicate communities in which Jain religion is divided. तो दो समुदाय में जो है आगे चल के जैन धर्म को बांट दिया गया था, तो वो कौन से थे? श्वेतांबर और दिगंबर। तो श्वेतांबर दिगंबर दो कम्युनिटीज थी जिनमें जैन धर्म को डिवाइड कर दिया गया था। फिफ्थ क्वेश्चन है कि when did Jesus Christ was born. Jesus Christ का जन्म कब हुआ था? ईसा मसीह का जन्म कब हुआ था? वो हुआ था फोर्थ बीसी में। कहाँ पर हुआ था? बैतलेहम में हुआ था। और फिफ्थ क्वेश्चन है कि who shifted the capital of Magadha from Rajgiri to Pataliputra? तो पाटलिपुत्र किसने बजाया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है उदयन। उदयन ने जो है पाटलिपुत्र बसाया था और इसीलिए उन्होंने जो पहले मगध की जो पहली राजधानी थी वो थी राजगृह और उदयन ने राजगृह से पाटलिपुत्र इसे शिफ्ट कर दिया था। सेवेंथ क्वेश्चन है who was the founder of Haryanka dynasty? Haryanka dynasty का फाउंडर कौन है? आंसर है आपका बिंबिसार। बिंबिसार जो है हर्यंक डायनेस्टी के फाउंडर हैं। Eighth question, who was known as Amitraghata? Amitraghata के नाम से किसे जाना जाता था? अमित्रघात के नाम से बिंदुसार को जाना जाता था। Ninth question, who was the last ruler of Nand वंश? नंद वंश का आखिरी रूरल रूलर जो था वो कौन था? वो था आपका धनानंद। धनानंद जो थे वो लास्ट थे, पहले कौन थे? महापद्मानंद। उन्होंने इसको नंदवंश की स्थापना करी थी और एंड लास्ट कौन था? धनानंद। फिर आपका टेंथ क्वेश्चन है कि who was the first to attack on India, मतलब भारत पे पहला आक्रमण किसने किया था? तो वो क्या था? ईरानियों ने। ईरान ने जो है वो पहला आक्रमण किया था हमारे भारत पे। Eleventh question, who was the first foreign ruler to invade India, मतलब पहला विदेशी शासक कौन था जिसने भारत पर आक्रमण किया था? कौन था? अलेक्जेंडर। हिंदी में इसे हम सिकंदर बोलते हैं। अलेक्जेंडर ने जो है पहला वो विदेशी शासक था जिसने हमारे भारत पर आक्रमण किया था। विच बैटल, ट्वेल्थ क्वेश्चन है कि which battle was fought between Alexander and Porus, means Alexander और पोरस के बीच में कौन सा बैटल लड़ा गया था, कौन सा युद्ध हुआ था सिकंदर और पोरस के बीच में? तो आंसर है इसका battle of Hydaspes. Battle of Hydaspes या फिर से वित्सता, वित, वित्सता, वित्सता का बैटल भी बोला जाता है। दोनों नाम से किसी भी एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। अगर हाइडेस्पीज पूछा जाता है तो ये भी करेक्ट है और वित्सता पूछा जाता है तो ये भी करेक्ट है। साथ ही आप मीडिया एप्टीट्यूड की सीरीज जो चल रही है उसे भी प्लीज़ जरूर देखिएगा अपने एग्जाम्स के लिए। अगर आपके एग्जाम्स में मीडिया एप्टीट्यूड का क्वेश्चंस आते हैं, मीडिया एंट्रेंस की आप तैयारी कर रहे हो तो ये ज़रूर क्वेश्चंस आएंगे, तो इसको भी ज़रूर फॉलो करिएगा। साथ ही जो हमारी करंट अफेयर से संबंधित जो स्टैटिक gk होते हैं, करंट अफेयर से जो संबंधित क्वेश्चंस होते हैं उसके एमसीक्यू हम इसमें कर रहे हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर चेकआउट करिएगा और दोनों ही आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। थर्टींथ क्वेश्चन है कि where did Alexander the Great died in which year? जो अलेक्जेंडर द ग्रेट था उसकी कहाँ पर डेथ हुई थी और कौन से ईयर में हुई थी? तो अलेक्जेंडर की जो डेथ हुई थी वो बेबीलोन में हुई थी 323 बीसी में।
फोर्टीन क्वेश्चन है कि who was the founder of Mauryan empire. Mauryan empire का फाउंडर कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य। नंद वंश के बाद जो है मौर्यन एम्पायर बसाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने, तो संस्थापक जो है मौर्यन एम्पायर का चंद्रगुप्त मौर्य को बोला जाता है। फिफ्टींथ क्वेश्चन है in which Purana we get information about Mauryan empire. मतलब हमें आ, कौन से पुराण में जो है मौर्यन मौर्य वंश की जो है आ, जानकारी मिलती है, वो मिलती है हमें विष्णु पुराण में। Sixteenth question, Sudarshan lake was built by. Sudarshan lake का निर्माण किसने करवाया था? वो करवाया था आपका चंद्रगुप्त मौर्य ने। ऐसा कहा जाता है कि पुष्यगुप्त ने जो है इसका निर्माण किया था चंद्रगुप्त के ऑर्डर्स पे। वो चाहते थे कि उनके इलाके में, उनके जो राज्य है वहाँ पर जो है इरिगेशन की फैसिलिटी बहुत अच्छी हो जाए, लोगों को बहुत ज़्यादा सुविधा मिले, इसलिए उन्होंने सुदर्शन लेक का जो है निर्माण करवाया था। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है कि who was the guru of Chandragupta Maurya. Chandragupta Maurya अपना गुरु, उनके टीचर कौन थे? वो थे चाणक्य। चाणक्य ने उन्हें जो है सारा ज्ञान दिया था। चाणक्य के दूसरे नाम है विष्णुगुप्त और कौटिल्य। उन्हें विष्णुगुप्त और कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। तो चाणक्य जो थे वो चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु हैं। एटीन्थ क्वेश्चन है कि who is known as Machiavelli of India. Bharat का मैकियावेली किसे बोला जाता है? वो बोला जाता है चाणक्य को। चाणक्य को जो है भारत का मैकियावेली के नाम से भी जाना जाता है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है कि book Arthashastra written by Chanakya was on which subject. अब जो चाणक्य की किताब है अर्थशास्त्र, ये भी याद रखिएगा कि अर्थशास्त्र जो है चाणक्य ने लिखी है। अब लोग सोचते हैं कि अर्थशास्त्र नाम है तो ये इकोनॉमिक्स की किताब है, लेकिन ये इकोनॉमिक्स की किताब नहीं है, ये एक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बुक है। तो ये अर्थशास्त्र आपसे पूछा है कि किस चीज़ की बुक है, तो वो एक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बुक है, चाणक्य ने लिखी है, ये इकोनॉमिक्स की किताब नहीं है। ट्वेंटियथ है कि who was the popular Unani to come in Chandragupta Maurya court. मतलब वो पहला प्रसिद्ध यूनानी कौन था जो चंद्रगुप्त मौर्य के शासन में आया था, उनके राज्य महल में आया था, वो था मेगस्थनीज। और मेगस्थनीज की किताब बहुत फेमस है इंडिका, जो एग्जाम्स में पूछ ली जाती है। तो मेगस्थनीज ने कौन सी किताब लिखी थी? इंडिका नाम की एक बुक लिखी थी, काफ़ी फेमस बुक है और काफ़ी एग्जाम्स में पूछी जाती है। Twenty first question, name the place where Chandragupta Maurya died by doing fasting. मतलब उपवास रखकर चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने प्राण कहाँ त्यागे थे? वो त्यागे थे अपने श्रवण बेलगोला में, जो कहाँ पर है? कर्नाटक में है। कर्नाटक में, कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हुई थी। कैसे? उपवास के द्वारा। तो ये कुछ क्वेश्चंस हमने कवर कर लिए और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। और साथ ही मैंने कुछ बुक सजेस्ट कर रखी है मीडिया एंट्रेंसेस के लिए, आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है, तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी।